नमस्कार विद्याथी मित्रो वेट डिजिटल एजुकेशन मां हुँँ परेश्विरेडिया आप सर्वे मित्रोंनों हर्देख स्वागत करूछु। मित्रों आपणे जोईरियाची धोरण साथ विशैसामाची क्विग्णान नो पाठ साथ विशै। जेमाँ आपणे वाद करी गया भारत नी प्रादेशिक भाषाओ। विवित्ता जोवा मले छे रेणी केणी भाषाओ, बोली चाली पहरवेश, आसी वहनु शाहित्य चित्रकला, आप बध्धी ने वस्त्वने आधारे भारत माँ छे इसु जोवा मले छे तो के विवित्ता मले छे आने लिदे आपणे वाद करी गया कि आपणे जे बारत मा जे प्रादेशिक भाषा उवो छे आya जोवा जोवा नी खै गुझिरात् प्रमुक तेहवारो छे मुख्य तेहवारो छे यह नहीं पन चर्च आपड़े आ वीडियो मा करीशु तो मित्रो आगलनों वीडियो ना जोयो हो जो तो तम्हें प्लेलिस्ट मा जेहने जोय शको छो तो चालो मित्रो आपड़े वाद करिये गुजराती भाषा तो के भारत अनेक भाषाओ और बोली वो शाथे शंकळायलू राष्ट छे जो भारतनी वाद करिये तो बारत मा घणी बदी बोली वो छे अलग अलग बबाशाओ छे अनी देश शंकळायलू छे आब बदी साथे प्राचिन काड मा संस्कुरूत, प्राकुरूत, तमिल जेवी भाषावनु चलण हतू प्राचिन समय नी वाद करिये, प्राचिन इत्कियास मा वाद करिये, प्राचिन समय गाला नी वाद करिये, पेलाना समय नी वाद करिये तो बारत मां कई-कई भाषाओ वधर फ्यम में सती एक तो संस्कुरूत और प्राकुरूत अने कवा है तो के तमिल भाषा छे इचलन मां आती एडले के यह न कई वेपार नो था तो पण सामान्य लोकों नी बोली चाली मां सामान्य वेवार मां आ भाषाओ जुवा मनती होती समय जता तेमा थी अनेक प्रादेशिक भाषाओ वनो विकास थायो अले के सम्यान तरे अमुक अमुक समय पची आ बधी भासाओ माँ छे गणा बदा सुन थता गया सुधारा थता गया अने पची येने लिदे दिमे दिमे जेते विस्तार पूर्ती प्रादेशिक नवी भाषाओ उदपन थवा लागे प्रादेशिक राजियोनी स्थापनाय प्रादेशिक भाषानो विकास मा बढ़ पुड़ पाडियो औने संस्कृत माथी तेमत दक्षिन बारत मा तमिल माथी गणी भाषाओ जन्मा थयो अब धी उदबव थवा नो पाचलनो कारण तो के एक तो प्रादेशिक भाषाओ नान नानी बोलाती हती पन येमाई पछी प्रादेशिक भाषाने आधारे रचनाओ थे प्रादेशोनी रचनाओ थवा लागी आची आर जे भाषाओ थे प्रादेशिक भाषाओ एन्ने व आठमी सदी ना प्रद्यशिक भाषावो ना विकाश ना वेग आवियो अने हिंदी, खडी बोली, अउधी, बंगाली, गुजराती, मराथी, मल्याली, तेलुगू, कन्नड वगेरे भाषावो विक्सी अठमी सदी ना शमय गाळवाए वो प्राचिन समय मा तो भाली मात्र त्रहनाज भाषावो खास करें जोवाव मलती ती काये, तो एक तो संस्कृत, एक तो कई आउशे, प्राकृत, आने त्रिजी कई आउशे, तमें, पन धिमे धिमे जे छे इस समय जत्ता जत्ता नवी-नव भाषों विक्सात विकास थेयो, आन्तर गत आउशे मी सदी नी समय गाळवावाए वोत, ये समय गाळवा मा तो कई-कई भाषों थे गए, तो के हेंदी भाषा, खडी बोली भाषा, अउधी, तो के बंगाले, गुजराती, मराथी, मलायाली, हां मल्याली, तेलुगू, कन वगेरे भाषा ओचे इसारा प्रमण में विकास थेवा लागयो, इस्वीशन दस्मीनिय अग्यर मी सदी मा संस्कुरूत, प्राकुरूत, अब्रश माथी गुजराती भाषा नो विकास थेयो, तो आर इतना गुजराती भाषा उत्पान थे, कई, तो के सवप्रत्थम संस् प्राकुरूत भाषा, प्राकुरूत भाषा, अब्रश भाषा, अन एमा थी गुजराती भाषा नो विकास थेयो, फेलाओ, थेयो. नेश्ट आपड़ो छे आगल जोईए अवे कि आपड़ी जे भासा छे एमा कोणे महत्वनु योगदा नहीं पूँ आपड़ी भासा मा फेलाओ माटे कोणे-कोणे पोतानों प्रचार केरो पो तानों महत्वनों योगदान है पूँ एवाद महत्वना व्यक्तियों विश्य वाद करिए तो के अब्रश ने गुजराती भासानी जननी जननी एटले थाई माता चनेता चननी माता चननेता माँ अब देना समा ना थी सब्दों जो मित्रों अले ध्यान राक जो बैई नेक्स जो याए तो के बहे कई भासा ने गुजराती नी जननी केवामा आवे छे तो याद राक्सु कोण आउशे तो के बैई अब्रश भासा ने आचारिय हेम चंद्र थी अब्रश भासानी सर्वात थे क्याना कईया कवी थी तो के आचारिय हेम चंद्रा चारिय ज्याथी छे ये बाई कई भासानों अब्रश भासानी सर्वात थे अन्य संस्कुरूत प्राकुरूत अन्य अब्रष भासा पची गुजराती भासानों विकास थायो अचारीय कौन तो के हेम चंदरा चारिय अचार्य भासानों सारा प्रह्माण माँ विकास थायो हत यह तो कई शकाइ जो आए तमने फोटो एक लै शकाइ आकोन छे आत्चारिय हेम चंद्रा चारिय। छेने लखान तम्हें आतमा जोई शको छो तो के बाई जयन मुनियता हा घणायम के सेप आउकें तो के बाई जयन मुनियता आथी आओ एमने पहरवेश से तो एक महत महत आते हम कई शकाए तो आना समय थी छे अब्रस भाषा मां चाहिसों थी हो तो के एमनों विकास थायो एमने भेग मेलो और एमनों प्रचार थवा लाइगो अले के कई रितना गुजरती भाषा फरी थी एक वाकत करम याद राक्षू संस्कृत प्राकृत अने अब्रस अन यहमा थी आऊशे गुजराती तो आपने पूछाए के गु गुजराती भाषा माट गुजराती माटेज कई शकाई तेवो नवो साहित्य यूग नर्सी मेता ना हाथ चे विक्से चे लेके गुजराती भाषा मा सेपरेट जो आपने अगलवाद केरी नी अब्रस भाषा मातो कोयो भाषा मातो हम चेंद्राचारियो वालो अब्रस भा तो नर्सी मेता छे एन्या समयमा छे शारवयो विकास थयो तो यह मित्रों नर्सी मेता नो आपड़े फोटो अत्यारे दर्शावी शिका न थी हाँ सरस चे चे भई आ नर्सी मेता छे भई आपड़ा आने बीज्या मले लिए भई टेंशन नाइइन परो आपड़ा इन खिली वह थो आत्यारे आले जोर्दार छे ना भई डुली वर्द भगोळे वाणिद आपड़ा आपड़ा अलक्यों यह थो नर्सी मेता तमें जोई शको छो कताल अले बाई जोर्दार छे ना ब आपड़ा पाशी मीराबाय, जो के अमनों जन्म राजेस्थान मा थयो होतो, पन गुजराती भासा मा यहू सारू यहू योगदान, और सव प्रत्थम महिला कवित्री नू जो कोई ने बाहमान मेलुए, तो इकोण छे अपड़ाई मीराबाय, तो के आ नर्सी मेताना समय थी इस आहित्यने यूग ने छेव मलिए तो के वियग मेलो, और इना आथे गुजराती भासा मा शारू यहू विकास थयो, आ नवा यूग ना सुत्रधार तरीके नर्सी मेता, मीराबाय, भालन, उपसी आवे, छे, आजे प्रत्थम जे भासाना जे एक महत्मना व्यक्ति कोई तो के नर्सी मेता भाय, हाँ, जोर्दार कवी यह मित्रों यूग के वाई छे, के वाई आल व्यक्ति है, क्या रे बनवा गिया न थियो, हाँ, छता यह मने डोड लाख, एक पॉइंट पच लाख, पंग्तिवनी रचना करी छे, केटली, डोड लाख थी वधारे, चे आपन के, क्या ही तमने कानुमातर नी भूल जोओ मले, ने, विचार करो के भाय, पोते के अक्सर्गनान लिदू न थी, छता पण यही सरस्मजानी रचनावों करी छे, और इतियास मा कोई थी सवुथी वधारे, कोई यह जो रचनावों करी होई, तो यह कोण छे आपने नर्सी म भाय कोई एक महत्मना द्वारकाना भाय, द्वारकामा पोते रहाता, और ठेमने दिहनो त्याक करियोता जो के अनुमा जन्मा छे, इता मेरता राज़स्थान मा थी होता, पंड राणाजीन तंवे ख्याल हज़े, जेर ना, प्याला, मोखले राणा जीन, ख्यालने राजा राजाज साथे तेमना शेशन लगन थिया पड़े दियर खेल आवेचे लाएचे ले पड़े प्रेशन करता अथी चेही त्राशी ने पची व्रज गयान व्रज माती को यहें एमने कि दू कर्ष्ण तो त्यार हाल मा थे अचे शाराष्ण द्वारकामा चे भाई सोना ने माती अवेचे अ अथ फोतेचे ई आखे मनदीर मां शंता जाइचे चरण चरण बंद करिदेचे आथी त्योहां कर्भामा आवेचे पक्राण तोडि देवमां एवेचे जार्य जोवां मांवे तो मिरा बाई तूली अम अगलता नIGHT यही उ gotta अणवामा आवे छे के मीरा भाई कार नर्सी मेतान आवा जोड़दार रचनाओ साथे कोई वह साहितियमा तो एक नर्सी मेता मीरा बाई त्री जगए व्यक्ति छे बाई आपड़ो तो के भालन यहने कें भुलाई भाई अपने भुली शक्किये नै तो आगा सरसमजानी रचनाओ छे खास महत्वना कवी ओध वारा छे इ रचनाओ थाई छे आशी वाई आपने प्रेमानंद छे न जो बाजुमाई पूछे प्रेमानंद ख्यालाव जेन महा कवी प्रेमानंद रचित कुवर भाईनू मामेरू ओके तो इवधी महत्वनी रचनाओ जो बाजुमाण जो तो बै नर्शी मेटा मीराबाई और भालान छे इमाहत्वना कवी ओछे आ त्रणे भक्ति साहित्यन विकास चाथे गुजराती भाषान विकास किरो लो त्रणे जेचे वेक्तियों ये पोते एक भक्ति आपजयात्मिक ब्यक्तियों ने खे भक्तिमाध्यम रखीनें पो ते रच्नाँ हो करी छे ये एक भक्तिना उद्येशिय करी छे पन आद इतने चुत्तय चता पने गुज्राति बाषाननो शारो होशू करो छे विकास करो छे फेलाहो करो कि अई कि इना पुत्र हो जो कि एना पुत्र ना लगनमसा नर्सी मेंता ने तो काई टेंशन अजन नो तु भाय जरे वह लेववव इकोन लेशे क्रष्ण ने लेवव लेवव लेशे आपणे काईने आपणे खाले एक कच क्रष्ण नी भग्ति करो तो आग रितना आमा कुईनू वणन चे कै भई सामलदास ना विवा चे इ आखो प्रशंग लगन नो प्रशंग छे इक रितना चे इक भगवान क्रश्ण चे इ आवे चे अने पोते एमा जे विदिवो जे पन होई इ बधी पूरी करवाम आवे चे ये आकी माहिती सामलदास अरि नितनी पड़स न विवामा चे आशीवै कुईर्भाई मामेरू तो कुईर्भाई मामेरू चे इनरसी मेतता नी पंजे प्रेमाश न नणी पंचे आले ध्यान-राक्षू मित्र हो पन् आया कुईर्भाई मामेरू आट समय माजे श्रीमत ना प्रशंग मा जे जी पोते आवे छे अन्ने आज सारी रितना छे आके अन्मी विद्धिव परी करे छे आ सिवाई हुंडी क्याल चेन मारी हुंडी स्वीकारो महरा जरे शामलागीर धारी तो आ हुंडी जे 700 रूपिया भाई शामलादास जे गणी आपे छे इहुंडी मा एनू वर्णन छे आवी जिरितना सुधामा चरीत्र भाई जे क्रश्ण ने सुधामा नी मित्रता ख्याल चेना ये जो तमने फोटो पनाई पो जे सरस्म जानो क्रश्ण भगवान छे सुधामा पक द्रिया चे क्रश्ण भगवान एक राजा बनी गया हुए सुधामा चे दिवस्य दिवस्य गरीब थता जता हुए लेके डेनिय स्थीती होए पसी तंदूर चोखा कबर जे ने तम्हें कियांक नहीं कियांक तम्हारा वाली पासे बेसी ने नीराते आग वदी वार्ताओं सांबढ़ भी तम्हें घंव बदू नवु जहनवा मल से आशिवाई दान लिला तो अब दी कृतिवो छेई कोनी छेई रचनाओ छेई नर्ची मेहतानी छेई लोको ना मुख्य छेई गुजदी करी चेन आर इतना इमने गुजराती बासानों सो के रोचे तो के विकास के रोचे मिराबाई पन क्रुष्ण भक्तिने केंद्रमा राख आशिवाई जुनूतो थायू रे देवल जुनूतो थायू मारो हंसलो नानो रे मान देवल जुनूतो थायू आवी बधिक रचनाओ आक्वनी छेई मिराबाई नी छेई एवीज रितना भालने सव प्रत्थम पोतानी रचनाओ मां गुजराती बासा माटे कयो सब्द भालने गुजराती बासा माने कयो सब्द रेफ रर्थम वाय प्रत्थम होता थायू बालने इवा नहीं पोतानी ओष्चनाओ कुजराती बासा माटे कुछेऊ रूरीचनाओ ब्रामनूती होता कि ऱुलूतो भालन परत्थम हैं आवीर भालन तर्मात कि रचेए तो जुनु पर पच्छीनु जीवन चेही क्या रहता एना बाई पांसे एमा गणी मित्रों इनी स्टोरी ओछे जोड़ायली छे वार्ताव नानना बनना घटनाव जोड़ायली छे केमना भाभी छे पर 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 दर्स्चन करी शेको अन पच्छी एमना लगन थाई छे मानेक बैशा थे पच्छी एमना बेशनतानों थाई छे कुवर भाय अने शामर दाशने पच्छी एनू जीवन छे धिमे धिमे अगाल बत्तु होई तो के बैशना रहता हो ये छे पोते तो के जुनागर मा रहता हुए मीर्या बाई तो आपड़े वाद करी गया राजेस्थान मेवड ओके वची ए तो के द्वारकामा छेले एमना अन्त समय मा आवे छे अना ये रहता हुए नाखियनीक एक स्टोरी आपड़ चर्चा करी अव मग अलग नाथे हुए गए अआसि भालन मा वाद करीया तो जीना अक्यान पीता गो शे बीरुद मेड भींषिनी अ इने क्यान रहिष्णा हो बाई इमने रहिचना थे जो में रहिष्णा लेकिस आखियान सब्स्काष्णा में अपड़ downward 형 되면 का द्रु अवजियानम्ह व्रुगी आख्यान पछी सीव भीलडी समवात तो अब अधी आख्यानों छे के जमा कैकने का बगती ने चे केंदर स्थाने राखी ने अब अधी रचनाव करवा मावी चेने एमा रचना अंतरगत गुजराती भाषानों छे सारा प्रमण माँ फेलाव करवा माँ आवेलो छ अधी औरं गुजराती भाषानों कज़ाया आट्मीस सदी नी आस्पास ख्यामनों अधि मेधेए घिमे अब रस अने अब्रस मा थे गुजराती भाषानों छेई समावे स्थय। सब्रधिम एवे serie हें चंंद्राचारिया जिदराज जिएसीना राजगूरु उता झुमारपाल ना राजगूरू उता। जैनी चर्चा आपणे पेललाज पार्ठलमा करियती मित्रों मित्रों थे ब्लेत। दे आपे वाध करियते हें थे जिए orchest्राचारिया .. नैस्ट आप्ड़ु टोपिकुख चे भारत ना उच्सफ जो घुना विदा उत्सफ इत्ら प्रमुक जैन अवत्सफ ओ अखि अफिकुख